Keep growing and e-learning destination में आपका स्वागत है। Keep growing में आज हम शेयर कर रहे हैं इंग्लिश, हिंदी और मैथ्स की कुछ वर्कशीट्स। तो चलिए देखते हैं इन वर्कशीट्स को। हमारी पहली वर्कशीट है एक English worksheet, fill in the blanks by using in, on, under. In, on, under तीनों ही PREPOSITION हैं जिनका इस्तेमाल किसी भी चीज़ की पोजीशन बताने के लिए किया जाता है। फिल इन द ब्लैंक्स में हमें इन, ON, UNDER भरना है पिक्चर्स को देखते हुए। Candle is dash the cake. Candle कहाँ पर है? केक के ऊपर। तो ऊपर होने के लिए क्या आता है? On. Candle is on the cake. Mac is dash the box. Where is Mac? Mac is inside the box. Box तो हम लिखेंगे Mac is in the box. A boy dash the table. A boy is under the table, क्योंकि बॉय है टेबल के नीचे, तो नीचे शब्द के लिए हम इस्तेमाल करते हैं अंडर का। Kitty is dash the bag. Where is the kitty? Kitty is, is inside the bag, तो हम लिखेंगे kitty is in the bag. A cup dash the mat, तो यहाँ पर है कप मैट के नीचे। के नीचे के लिए हम हमेशा लगाते हैं under. A cup under the mat. Ben is dash the dog house. Ben is on the dog house. A rat dash a hat. Rat है हैट के नीचे, तो यहाँ पर क्या आएगा? Under. Elephant is dash the ball. Where is the elephant? Elephant is on the ball. Max is dash the house. Max is in the house. A girl under the tree. A girl is standing under the tree. That's why we use word under. Tweety is dash the basket. Tweety है बास्केट के अंदर, तो हम लगाएंगे यहाँ पर in. A ball dash a chair. A ball under the chair. A dog dash a van. A dog under the van. A dog under a van. Tom is on the bench. Bench के ऊपर है टॉम, तो हमने लिखा Tom is on the bench. हम बढ़ते हैं अपनी अगली वर्कशीट की तरफ, जो कि है हिंदी में आ की मात्रा से रिलेटेड। पहला प्रश्न है अक्षर जोड़कर लिखो। यहाँ पर जो भी अक्षर लिखे हैं उनको जोड़ के लिखना है, जैसे कि क, क के बाद आ की मात्रा और म, काम। इसी तरीके से क, आ की मात्रा और र, कार। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि हमने यहाँ पर सारे क के साथ आ की मात्रा लगाई है। हमने सारे क व्यंजन को लिया है, साथ में आ की मात्रा, और यहाँ पे बच्चों को समझाया है कि किस तरह क के साथ आ की मात्रा लगाने पर अलग-अलग व्यंजनों का इस्तेमाल करने से नया शब्द बन जाएगा। जैसे कि अगर हमने का के साथ म लगाया तो बन गया काम, का के साथ हमने र लगाया तो बन गया कार। उसी तरीके से अगर हमने का के साथ लगाया न तो बन गया कान, का के साथ अगर हमने ट लगाया तो बन गया काट, का के साथ अगर हमने ल लगाया तो बन गया काल, और का के साथ अगर हमने ज लगाया तो हमारा वर्ड बन गया काज। आ की मात्रा वाले शब्दों के नीचे रेखा खींचो। इस प्रश्न में बच्चों को सिर्फ जिस शब्द में आ की मात्रा लगी हुई है उस शब्द के नीचे रेखा खींचनी है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें बच्चों को सिर्फ आ की मात्रा के शब्द पहचानने हैं। जैसे कि न के साथ आ की मात्रा लगी है तो बच्चे उसके नीचे रेखा खींचेंगे। पालक, अपना। अब आ की मात्रा प्रारंभ में भी लग सकती है और अंत में भी लग सकती है, तो सभी शब्दों में बच्चों के को नीचे रेखा खींचनी है। जैसे कि काला, जाल, हाथ, दाल, इन शब्दों में आ की मात्रा लगी हुई है। रिक्त स्थान पर आ की मात्रा लगाओ और शब्द पढ़ो। यहाँ पर बच्चों को जहाँ पे रिक्त स्थान दिया गया है वहाँ पे आ की मात्रा लगानी है और शब्द पढ़ना है। इससे बच्चों को पता चलेगा कि आ की मात्रा लगाने के बाद शब्द में कितना अंतर आ जाता है। त, आ, ता, र, तार, घास, घास, ह, वा, हवा, आज, द, वा, दवा, मा, ता, माता, कान, बात, कागज, कागज, माला, माला, बादल, ताला। इसी तरह से बच्चों ने आ की मात्रा लगानी सीखी और जब उन्होंने इन शब्दों को पढ़ा तो उन्हें पता चल गया कि आ की मात्रा लगाने पर किस तरह से शब्द के अंदर परिवर्तन आता है। हमारा अगला प्रश्न है पढ़ो और लिखो। यह प्रश्न बहुत ज़रूरी है। जब बच्चे आ की मात्रा सीखते हैं तो उन्हें इस तरह के शब्द हर दिन पाँच-पाँच शब्द हर दिन लिखने चाहिए। इससे बच्चों को रीडिंग के साथ-साथ उनकी राइटिंग भी इम्प्रूव होगी। जैसे कि हमारा पहला शब्द है का ला, काला। इसी तरीके बच्चे को काला को तीन बार लिखेंगे।
इस तरह से बच्चों को लिखना भी आ जाएगा और साथ साथ जब वो बोलेंगे बार बार तो वो काला शब्द को पहचानने भी लगेंगे। हमारी अगली वर्कशीट है NUMBER NAME से रिलेटेड। इसमें one to ten number name को हमने अलग अलग तरह से क्वेश्चंस में चेंज करके दिया है। बच्चे जब इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो उनकी अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव हो जाएगी। हमारा पहला नंबर है, अगर बच्चों को स्पेलिंग आती है तो वो देखते ही एट की स्पेलिंग पढ़ लेंगे। एट एट की मैचिंग करनी है, वेयर इज़ नंबर एट। इससे नंबर रिकॉग्निशन भी पता चल जाएगा बच्चों को कि एट है यहाँ पर। फाइव फाइव की मैचिंग करेंगे फाइव के साथ। इसी तरीके से बच्चों को NUMBER NAME के साथ नंबर्स की मैचिंग करनी है। चूज़ द करेक्ट स्पेलिंग. यहाँ पर नंबर लिखे हैं और यहाँ पर लिखे हैं नंबर की स्पेलिंग, लेकिन दोनों स्पेलिंग में से एक स्पेलिंग ठीक है और एक स्पेलिंग गलत है। कई बार बच्चों को मिरर इमेज की प्रॉब्लम होती है, कई बार बच्चे उल्टा लिखते हैं, तो ऐसी कंडीशन में बच्चों को इस तरह से प्रैक्टिस करवाने से बच्चों को स्पेलिंग और अच्छे तरीके से लर्न हो जाती है। जैसे कि नंबर टू, तो बच्चे देखेंगे इसमें हमने छोटा सा डिफरेंस दिया हुआ है बच्चों को स्पेलिंग और अच्छे तरीके से लर्न करवाने के लिए। जैसे कि T W O two, two होता है, टी ओ डब्ल्यू नहीं होता। कई बार बच्चे टी ओ डब्ल्यू लिखते हैं, तो टू को सर्कल करेंगे, टेन, टेन को सर्कल करेंगे, सेवन, सेवन की स्पेलिंग कौन सी होगी, एक स्पेलिंग ऑलमोस्ट सेम होगी लेकिन हमने एक लेटर आगे पीछे करके बच्चों को दिया है ताकि बच्चे सही स्पेलिंग को पहचान सकें। Seven, one, O N E one होता है या ओ ई एन वन होता है, तो इस तरीके से बच्चों को स्पेलिंग दी है। थ्री और यहाँ पर है टी एच ई आर ई, तो बच्चे कई बार लेटर की जो सीक्वेंस होता है उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। जब इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो वो प्रॉब्लम काफ़ी हद तक बच्चों की रिजॉल्व हो जाती है। फोर दिखने में लगभग सेम लग रहे हैं बच्चे, जल्दबाजी में आपने देखा होगा कई बार क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं, इससे थोड़ा सा वो भी कंट्रोल हो जाएगा बच्चों का कि उन्हें आराम से कंसंट्रेशन के साथ ये काम करना है। इससे बच्चों का कंसंट्रेशन तो बढ़ेगा ही। अब यहाँ पर है फिल द मिसिंग लेटर्स, यहाँ पर नंबर लिखा है, नंबर की स्पेलिंग में लेटर मिसिंग है तो बच्चों को मिसिंग लेटर लिखना है। दिस इज़ नंबर टू, तो स्पेलिंग होती है टी डब्ल्यू ओ टू। बच्चों को अगर अच्छे से स्पेलिंग आती है तो फिलअप्स उनके लिए कोई मुश्किल बात नहीं है। इसके साथ साथ वो नंबर रिकॉग्निशन भी करेंगे। दिस इज़ नंबर सेवन, तो वो देखेंगे कि सेवन की स्पेलिंग में क्या मिस है, S E V E N seven, four F O U R four. इस तरह से बच्चों को ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है। राइट द नंबर, यहाँ पर बच्चों को NUMBER NAME दिया गया है और नंबर लिखना है। यह है नंबर एट, तो बच्चों को नंबर एट लिखना है। इससे बच्चों को कई बार ऐसा होता है कि बच्चे रट लेते हैं, तो यहाँ रटिफिकेशन नहीं चलेगी, यहाँ बच्चे को थॉरोली वर्ड रीड करना पड़ेगा और तब उसको यहाँ पर नंबर लिखना है।
नंबर थ्री, तो यहाँ थ्री लिखेंगे, one one six six two ten seven four nine. कई बार ऐसा होता है कि बच्चे फर्स्ट लेटर देखते ही समझ जाते हैं कौन सा नंबर और फटाफट गलत नंबर लिख देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। ध्यान से बच्चे पढ़ेंगे और फिर अगर सॉल्व करेंगे तो उनसे मिस्टेक्स होने की जो पॉसिबिलिटी होती है वो बहुत कम हो जाएगी। तो इस तरह से बच्चों को वर्कशीट्स के थ्रू प्रैक्टिस करवाने से बच्चों में इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छी तरह से देखा जाता है कि बच्चे बहुत जल्दी से इम्प्रूव हो जाते हैं। और अक्सर ये होता है कि यूकेजी के बाद जब उन्हें दूसरे स्कूल्स में टेस्ट देना पड़ता है तो उस तरह के क्वेश्चंस वो स्कूल पूछते हैं, तो वहाँ पे बच्चे इस तरह के क्वेश्चंस को अगर स्टार्टिंग से सॉल्व करते हैं तो उन्हें वहाँ टेस्ट क्लियर करने में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। हमारी अगली वर्कशीट भी number name से रिलेटेड है। यहाँ पर लिखा है नंबर थ्री, क्योंकि number name बच्चों को बहुत देर से लर्न होते हैं। कई बार बच्चे दो तीन दिन लगा देते हैं number name लर्न करने में और कई बार वो कंफ्यूज हो जाते हैं, कई बार वो एक आधी स्पेलिंग बीच में आगे पीछे कर देते हैं। तो जब वो इस तरह की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बच्चों को वो कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी, क्योंकि one to ten को number name learn करने के बाद तो बाकी सब काउंटिंग में उन्हें इतनी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो दिस इज़ नंबर थ्री, तो बच्चों को सर्च करना है where is number three. Nine, where is number nine. कई बार ऐसा देखा जाता है कि बच्चे एल के जी यू के जी में आ जाते हैं लेकिन नंबर रिकॉग्निशन की प्रॉब्लम होती है। ऐसे में बच्चे बार बार जब क्वेश्चंस को अलग अलग तरीके से सॉल्व करते हैं तो उनकी नंबर रिकॉग्निशन की प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है। लेकिन ध्यान आपको इस बात का रखना पड़ेगा कि जब भी बच्चों बच्चे वर्कशीट सॉल्व करें तो आप उनके पास बैठें ज़रूर, उन्हें वर्कशीट सॉल्व करवाएं, लेकिन उन्हें बताएं मत। कई बार बच्चा कोशिश कर रहा होता है और पेरेंट्स जैसे उसकी हेल्प कर देते हैं कि नंबर वन नंबर वन ढूंढो, अच्छा ये नंबर वन, ये यही नंबर वन है, फटाफट कर दो। ऐसे नहीं, बल्कि बच्चों को हेल्प ना करें, वो जिस तरह से कर रहे हैं, अगर वो गलत कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, उन्हें गलत करने दीजिए, दोबारा से वर्कशीट बनाइए, दोबारा से उनको प्रैक्टिस करने के लिए दीजिए। इससे होगा ये कि जब बच्चे गलत करते हैं तो हमें पता चलता है कि बच्चों ने मिस्टेक कहाँ की है, उनको कहाँ पे मेहनत की ज़रूरत है। अगर हम बच्चों को सपोर्ट करके फटाफट वर्कशीट्स कंप्लीट करवा देंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि बच्चों को एग्जैक्टली मेहनत की कहाँ पे रिक्वायरमेंट है, उनके साथ हमें कहाँ पे मेहनत करनी है। तो बस इस बात का ध्यान रखना है, बच्चों को वर्कशीट बना के दीजिए, आराम से उन्हें टाइम दीजिए, वो थॉरली लर्न करेंगे, रीडिंग करेंगे और उसके बाद अपनी वर्कशीट सॉल्व करके आपको देंगे। जब वर्कशीट सॉल्व करके दें तो यह आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि बच्चे के सामने ही उसको बिठा कर उसकी वर्कशीट चेक करें आप, और जब वर्कशीट चेक करें तो उसको रिमार्क्स भी दें। और अगर मिस्टेक होती है तो आई थिंक बच्चे अब इस लेवल पर आ गए हैं कि उन्हें थोड़ा सा समझाया जा सकता है कि ये देखो ये आपकी मिस्टेक है, चलो इस वर्ड का फॉलोअप दो मुझे या इसकी रिवीजन करो दोबारा से, इसको लर्न करेंगे, हमें और अच्छा करना है। इसी तरह से मोटिवेशनल रिमार्क्स आप बच्चों को बच्चों के साथ देते रहेंगे ना तो बच्चे का मन फिर पढ़ाई से हटता नहीं है, वो और इनकरेजिंग होकर पढ़ने की कोशिश करता है।
यहाँ पर है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अनस्क्रैम्बल। यहाँ वन की स्पेलिंग दी हुई है लेकिन हमने उसको आगे पीछे करके लिखा हुआ है, तो बच्चों को अगर वन की स्पेलिंग आती है तो ये देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और अगर नहीं आती तो वो इनको इन स्पेलिंग से वो वन की स्पेलिंग बना के लिखेंगे। Two T W O two, three T H R double E three. यहाँ पर मैंने सीक्वेंस में दिया है। आप जब बच्चों को अनस्क्रैम्बल करने के लिए दें तो आप उनको नंबर आगे पीछे करके भी दे सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि बच्चे नंबर रट लेते हैं कि वन टू थ्री, वो देखते नहीं हैं कि साथ में नंबर कौन सा लिखा हुआ है। तो इस चीज़ के लिए भी जो बच्चे इस तरह से जल्दबाजी में काम करते हैं तो उनको थोड़ा सा ये जैसे सीक्वेंस में लिखा हुआ है, सीक्वेंस में मैं में ना लिख कर आप उनको आगे पीछे करके नंबर और फिर अनस्क्रैम्बल करने के लिए देंगे तो इससे बहुत बेनिफिट होता है। हमारी अगली वर्कशीट हमने बनाई है मैथ्स और हिंदी मिक्स। यहाँ पर बच्चों को सर्च करना है, ये एक तरह की पज़ल है, बच्चों को सर्च करना है। यहाँ पर वन टू टेन स्पेलिंग्स लिखी हुई हैं, सर्च करना है, सर्कल करना है, देन उसके बाद उनको स्पेलिंग यहाँ पर लिखनी है। जैसे यहाँ पर वन की स्पेलिंग है ओ एन ई वन यहाँ पर, तो बच्चों को यहाँ पे ओ एन ई वन लिखना है। यहाँ पर बच्चे सीक्वेंस में लिखें ऐसा ज़रूरी नहीं है, उन्हें जो स्पेलिंग मिलती जा रही है वो स्पेलिंग वो यहाँ पर लिख दें। जैसे कि यहाँ पर है थ्री की स्पेलिंग, तो ये थ्री की स्पेलिंग को बच्चों ने सर्कल किया और यहाँ पर थ्री की स्पेलिंग लिख दी। जो जो स्पेलिंग मिलती जा रही है वो वो स्पेलिंग बच्चे यहाँ पर लिखते जाएंगे। इसी तरह से हम करेंगे आ की मात्रा के शब्दों को छांटो और लिखो। यहाँ पर इस पज़ल में भी आ की मात्रा से संबंधित बहुत सारे शब्द दिए गए हैं। बच्चे शब्दों को छांटेंगे और लिखेंगे। जब ये एक्सरसाइज हम बच्चों के साथ करते हैं तो उसमें बहुत बेनिफिट होते हैं। एक तो ये कि बच्चे जैसे नए शब्द बनाना सीखते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा आ ज आज, तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे आज, तो बोलेंगे भी और बच्चों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। साथ साथ में ये जो पजल्स दी जाती हैं ये बच्चों का कंसंट्रेशन बच्चों का बढ़ाने के लिए बहुत हेल्पफुल होती हैं। इसमें पूरा फोकस चाहिए होता है, बच्चे कंसंट्रेट करते हैं। बस बात इस बात का ध्यान रखना है कि आपको बार बार बच्चों की बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं करनी है। अगर आप दो तीन बार इस तरह की प्रैक्टिस बच्चों के साथ कराएंगे ना तो बच्चों को हैबिट हो जाएगी इस तरह की पज़ल सॉल्व करने की, आपको हेल्प कराने की फिर रिक्वायरमेंट ही नहीं रहेगी। लेकिन इससे फोकस भी बढ़ेगा, बच्चा कंसंट्रेशन बढ़ता है और साथ में अंडरस्टैंडिंग, जो इस एज में बहुत रिक्वायरमेंट होती है बच्चों को अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की, क्योंकि नेक्स्ट ईयर उन्हें फॉर्मल स्कूलिंग में जाना पड़ता है, तो बच्चों को अंडरस्टैंडिंग की बहुत रिक्वायरमेंट होती है कि बच्चे फटाफट चीज़ों को अंडरस्टैंड करके उसको फॉलो करें। तो यहाँ पर अगर इस तरह की प्रैक्टिस की जाती है तो कंसंट्रेशन के साथ साथ बच्चों की अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ती है। हम इसमें ढूंढ लेते हैं एक और शब्द, जैसे कि यहाँ पर है काला, तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे का ला काला। तो इस तरह से बच्चों को सिर्फ आ की मात्रा के शब्द ही ढूंढने हैं। यहाँ पर बच्चों को बहुत सारे शब्द मिलेंगे, जैसे कि तीन अक्षर के शब्द हैं ये, जैसे पायल, तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे पा य ल पायल।
ठीक है, यहाँ एक शब्द मिल रहा है माता, तो ये इस तरह से माता। बच्चे पढ़ेंगे भी, यहाँ पर शब्द भी ढूंढेंगे और उसके साथ साथ उस शब्द को यहाँ पर लिखेंगे भी। इस तरह से बच्चों को दोनों तरह की प्रैक्टिस हो जाएगी। उम्मीद है आप लोगों को ये वर्कशीट्स काफ़ी हेल्पफुल लगी होंगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और Keep Growing के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ नई वर्कशीट्स के साथ।